Hello students, this is Neeraj Gupta. We have completed your first chapter. Now in this video I want to share some learning tips with you. ठीक है ना? इस वीडियो का टाइटल हम ले सकते हैं Learning Tips. हो सकता है आप में से कुछ स्टूडेंट्स को ये यूजफुल ना लगे, तो आप आगे से इस Learning Tips वाली वीडियोस को ड्रॉप कर सकते हैं। हो सकता है कुछ को बहुत अच्छा लगे, तो जो Learning Tips मैं आपको दे रहा हूँ वो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर सकते हैं जो इन वीडियोस को नहीं देख रहे, आपके क्लास में होंगे दूसरे आपके फ्रेंड्स, उनको भी फायदा होगा। तो इट ऑल डिपेंड्स, पहली बात। दूसरी बात यह है कि जो Learning Tips मैं आपको दे रहा हूँ, पहले चैप्टर पे मैंने तीन कंसेप्ट के ऊपर, तीन क्वेश्चंस के आंसर्स के ऊपर Learning Tips बनाए हैं। करने को हर चीज़ पे भी बनाए जा सकते हैं, बट एक तो ये है कि मेरे को लगता है कि excess of everything is bad. अगर हम हर चीज़ में ही Learning Tips बनाएंगे तो हो सकता है वो टिप्स ही याद ना रहे। दूसरी बात ये भी है कि आप खुद भी इसको डेवलप करना सीखें, क्योंकि मैं तो आपको जैसे सिर्फ Business Studies पढ़ा रहा हूँ, इसमें कुछ टॉपिक्स की मैं आपको दे सकता हूँ, लेकिन आपको कहीं ना कहीं Learning Tips की ज़रूरत तो हर सब्जेक्ट में पड़ती है, और आगे भी आपने ग्रेजुएशन करनी है उसमें भी पड़ेगी। तो एक बार ये Learning Tips डेवलप करने की आप आदत डाल लोगे, हैबिट डेवलप कर लोगे, स्टाइल आ जाएगा आपको, तो ये बहुत आपको हेल्प करेगी। Let's start. सबसे पहले हम ले रहे हैं करेक्टरिस्टिक्स ऑफ मैनेजमेंट। अब जैसा मैंने कहा, मैं ये प्रिज्यूम करके चल रहा हूं कि हम फर्स्ट चैप्टर कंप्लीट कर चुके हैं, मींस मेरी तरफ से भी कंप्लीट है और आपकी तरफ से भी कंप्लीट है। तो आपने ये पढ़ लिया होगा चैप्टर करेक्टरिस्टिक्स ऑफ मैनेजमेंट, हम ये चीज़ हम पहले पढ़ चुके हैं और इसमें जो पॉइंट्स थे वो मैं रिवाइज भी करा रहा हूँ। सबसे पहला, management is a goal oriented process, then it's a group activity, it's a continuous process, it's all pervasive, multi dimensional, dynamic function and intangible force. तो एक तो याद करने का तरीका यह है, जैसे मैंने अभी इसको पढ़ा, यानी कि मेन मेन जो वर्ड्स हैं उन पर फोकस किया। अब जैसे आप देख रहे हो कि मैंने इसको अलग कलर से हाईलाइट किया है, ताकि अगर आप चाहो तो इस वीडियो को इस पेज पे पॉज कर दो और ध्यान से इन सारे पॉइंट्स को रिवाइज करो। तो क्या पॉइंट्स हैं? Goal oriented process, group activity, continuous process, all pervasive, multi dimensional, dynamic function and intangible force. अब इसको याद करने के लिए मैंने एक लर्निंग टिप बनाया कि गरम गरम चाय पिलाओ, मत दो आइसक्रीम। शायद आप में से कुछ स्माइल कर रहे होंगे या हंस रहे होंगे, या ये एक फंडा होता है याद करने का। अब जैसे हो गया गरम गरम चाय पिलाओ, मत दो आइसक्रीम। अब ध्यान दें तो मैंने ऊपर भी जो वर्ड्स हैं उनके अंदर जो फर्स्ट वर्ड है उसको कैपिटल किया है, बोल्ड किया है और उसका साइज बड़ा किया है, टिपिकल कलर दिया है। और नीचे भी मैंने जो गरम गरम चाय पिलाओ मत दो आइसक्रीम है उसमें भी वही स्टाइल यूज किया। तो आप देखेंगे ऊपर से ये मैच कर रहा है।
यानी अगर हम गरम गरम चाय पिलाओ मत दो आइसक्रीम ये लाइन याद कर लें तो हमें पता चल जाएगा कि दो पॉइंट्स हमें जी वाले याद करने हैं, तो उससे ध्यान आ जाता है हाँ एक तो गोल ओरिएंटेड था और एक ग्रुप एक्टिविटी था। ऐसे चाय सी, सी से ध्यान आ जाएगा कॉन्टिन्यूस, पी से ध्यान आ जाएगा परवेसिव, एम से ध्यान आ जाएगा मल्टी डायमेंशनल। कई बार इस तरह से ना हम जो पूरे पॉइंट्स हैं वो लिख पाते हैं और ये थ्योरी पेपर में ज़्यादा मार्क्स लाने में बहुत हेल्प करता है। So this is a very useful technique which I am sharing with you. आप इसको ट्राई करके देखो, मेरे ख्याल से आपको जरूर फायदा होगा। इन सातों पॉइंट्स को एक सीक्वेंस में याद करना थोड़ा सा मुश्किल है, लेकिन अगर आप इस तरह से चलें तो मेरे ख्याल से आपको ये सारे पॉइंट्स याद रहेंगे और इससे हम अपने दिमाग पर प्रेशर डाल पाएंगे। सपोज जैसे आपको सारे पॉइंट्स याद आ रहे हैं, लेकिन आपने सोचा गरम गरम चाय पिलाओ मत दो आइसक्रीम, डी याद नहीं आ रहा, डी याद नहीं आ रहा, तो डी से हो सकता है आपको ध्यान आ जाए हाँ डायनेमिक फंक्शन, तो इससे आप वो पॉइंट लिख पाओगे। थ्योरी पेपर्स में जैसे मैंने पहले भी कहा ये चीज़ें बहुत हेल्प करती हैं। अब चलते हैं अगले पॉइंट पर। नेक्स्ट पॉइंट जो हम ले रहे हैं इसके अंदर वो है हमारे फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट। आप जानते हो हमारे फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट कौन-कौन से हैं, वैसे थोड़ा इजी है, planning, organising, staffing, directing and controlling. I repeat, planning, organising, staffing, directing and controlling, P O S D C. Now अगर हम ध्यान से देखें तो इसमें से भी मैंने पहले पहले अक्षरों को उठाया और एक लाइन बनाई, थोड़ी इंटरेस्टिंग। क्या? पीला ऑरेंज सबको दे चुका। आई रिपीट, पीला ऑरेंज सबको दे चुका। अब अगर हमें ये लाइन याद आ जाए, पीला ऑरेंज सबको दे चुका, तो हम सीक्वेंस में हमेशा पांचों पॉइंट लिख पाएंगे, क्योंकि पी से हमें ध्यान आ जाएगा प्लानिंग, ओ से ध्यान आ जाएगा हमारे को ऑर्गेनाइजिंग, एस सबको स्टाफिंग, दे चुका डायरेक्टिंग एंड चुका सी से controlling. So this is another way, a simple way to learn our things. पीला ऑरेंज सबको दे चुका, पीछे था गरम गरम चाय पिलाओ मत दो आइसक्रीम। चलिए आगे बढ़ रहे हैं। अब हम ले रहे हैं characteristics of coordination. Characteristics of coordination में आप देखिए कि कौन-कौन से पॉइंट है। पहला, coordination integrates group effort. Naturally group efforts को इंटीग्रेट करता है, कॉन्टिन्यूस प्रोसेस है, डेलिबरेट फंक्शन है, करना पड़ता है, परवेसिव है, रिस्पॉन्सिबिलिटी क्रिएट करता है और यूनिफाई करता है एक्शंस को, यूनिटी ऑफ एक्शन। ये हम डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं, इसलिए मैं उसको री एक्सप्लेन नहीं कर रहा।
अब coordination integrates group efforts, continuous process, deliberate function, pervasive function, responsibility and unit of action. इसमें भी मैंने वही किया, तो एक नीचे मैंने एक लाइन बनाई, इंडियाज कैपिटल दिल्ली, पड़ोसी राज्य यूपी। आप सबको पता है कि दिल्ली के पास जो है, जो एडजॉइनिंग स्टेट्स हैं उनमें वन ऑफ द स्टेट, वैसे तो हरियाणा भी है, तो एडजॉइनिंग स्टेट्स में यूपी भी है। तो एक लाइन बन गई, इंडियाज कैपिटल दिल्ली, पड़ोसी राज्य यूपी। अगर हम इस एक लाइन को याद कर पाएँ तो हमें करेक्टरिस्टिक्स ऑफ कोऑर्डिनेशन भूलेंगे नहीं, क्योंकि फिर हम पहले पहले अक्षर से निकाल लेंगे। आई से इंटीग्रेट्स, सी से कॉन्टिन्यूस, डी से डेलिबरेट, पी से आप देख रहे हो परवेसिव भी आ रहा है, पहले भी आया था, वैसे पी से प्लानिंग भी आया, आर से रिस्पॉन्सिबिलिटी, यू से यूनिटी ऑफ एक्शन। सो मैंने अपनी तरफ से ये कोशिश की है, आपको मैं आगे हर चैप्टर में इस तरह से Learning Tips दूंगा और आप मुझे इस पर फीडबैक दीजिएगा और इसको कैसे मैं इंप्रूव करूं, किस तरह से मैं आपको और हेल्प करूं। सब्जेक्ट Business Studies मैंने पहले कहा बहुत ही इंटरेस्टिंग है, बहुत ही ईजी है और एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बेशक ये सिर्फ इक्वल इंपॉर्टेंस रखता है। एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से ये अकाउंट्स के ही बराबर 100 मार्क्स का है, एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बस इकोनॉमिक्स के ही बराबर 100 मार्क्स का है। लेकिन अगर आप में एक बार ये बिजनेस स्किल डेवलप हो गई, अगर आप में एक बार एंटरप्रेन्योरशिप स्किल आ गई, एक एटीट्यूड बन गया कि मुझे मैनेज करना है, एक बड़ा बिजनेस खोलना है, चलाना है, तो यही सब्जेक्ट आपको जो आज सबसे सिंपल और मे बी ये लगता हो कि हाँ ये तो बस ध्यान से पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, थोड़ा सा पढ़ के निकल जाओ और सब्जेक्ट्स पे मेहनत करो, आप देखोगे कि अगर आप एक बहुत बड़े बिजनेसमैन बन जाते हो तो बड़े-बड़े अकाउंटेंट्स को आप जॉब पे रख सकते हो। तो अल्टीमेटली ये Business Studies, व्यवसाय अध्ययन जो आपका विषय है, मैं इसकी इंपॉर्टेंस आपको बताऊं रियल लाइफ में बहुत ज़्यादा है। एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से ये सब्जेक्ट देखने में इक्वल इंपॉर्टेंस रखता है। जैसे मैंने कहा अकाउंट्स भी 100, ये भी 100, लेकिन रियल लाइफ में इट दिस सब्जेक्ट, अगर आपका ये बेस स्ट्रांग हो जाए, this subject can make you a big person. एक बहुत बड़ा आदमी ये सब्जेक्ट आपको बना सकता है, एक फाउंडेशन स्टोन क्रिएट कर देगा आपके दिमाग में एक बहुत बड़ा बिजनेसमैन बनने के लिए कि किस तरह से बिजनेस किया जाता है। वो सारे टिप्स आपको इस एक सब्जेक्ट के अंदर मिल जाएंगे 12 टॉपिक्स के अंदर। और साथ-साथ जैसा कि अभी हमने डब्बा वालास के बारे में स्टडी किया, शुरू में हमने एचसीएल के बारे में शुरू, अ, स्टडी किया, ऐसे आपकी बुक्स में बहुत सारे बिजनेस हाउसेस के बारे में दिया गया है जिनको मैं डिटेल में कवर करूंगा after doing my internet research. और प्लस बियॉन्ड द बुक्स एक मैं सीरीज बना रहा हूं आप लोगों के लिए सक्सेस मंत्रा करके, उसकी एक वीडियो अभी आपको इसके बाद नेक्स्ट में मिलेगी। तो हॉट्स के क्वेश्चन की एक वीडियो दे रहा हूं, उसके बाद उसकी वीडियो मिलेगी आपको सक्सेस मंत्रा। उसमें मैंने धीरू भाई अंबानी के जो सक्सेस फॉर्मूला था, किस तरह से उन्होंने अपनी लाइफ में राइज किया, किस तरह से he was a great management person, इस तरह के जो ग्रेट मैनेजमेंट पर्सनालिटीज़ हैं जिनसे हमें सीखने को मिलता है, उन सबको हम कवर करेंगे हमारी सीरीज सक्सेस मंत्रा में। ये भी मैं आपको दूंगा, इससे भी आपको सब्जेक्ट को प्रैक्टिकली समझने में बहुत हेल्प मिलेगी। Thank you.